Good morning to all my dear students. I am Narayani Singh and uh, this video is for class 5th science and our today topic is bones and muscles and uh, इससे पहले हम लोग नर्वस uh, सिस्टम के बारे में काफ़ी कुछ uh, चर्चा कर चुके हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो हड्डियाँ और मांसपेशियाँ हैं। तो चलिए इसके बारे में हम जान लेते हैं हड्डियाँ क्या होती है यानी bones. What are bones? Bones are the structure, hard structure made up of living cells and minerals. Bones जो होती हैं हमारे बॉडी में आ, हमारे बॉडी को रिजिडिटी प्रोवाइड करती हैं और ये लिविंग सेल्स और मिनरल्स की बनी होती है। ओके, और जान लेते हैं कि Muscles और बोन वर्क कैसे करते हैं। तो Muscles और Bones इनका जो कॉम्बिनेशन होता है ये दोनों मिलके हमारे बॉडी को क्या करता है, एकदम सुटेबिलिटी डोनेट करता है और जो हमारा वर्क होता है वो इनक्रेडिबली होता है। यानी कि इंसान का जो शरीर है, इंसान जो होता है वो जंतु जगत में सबसे यानी कि एनिमल किंगडम में सबसे ज़्यादा शार्प माइंडेड एनिमल माना जाता है। तो ये सब कैसे होता है? हमारे हड्डियों और मांसपेशियों के सहयोग से भी होता है। और वो रीजन जो कि हमें अदर एनिमल से डिफ़र बनाता है वो है हमारा ब्रेन। ओके, और इससे पहले हम आपको ब्रेन के पार्ट्स पढ़ा चुके हैं। तो चलिए आज हमारा टॉपिक बोन एंड मसल पे शुरू करते हैं। तो मसल जो होता है, Muscles क्या होती हैं, वो हमारे Bones को कवर करती हैं और इनका तो बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट फीचर होता है। पहले हम Bones के बारे में जान लेते हैं, फिर हम Muscles के बारे में भी जानेंगे। चलिए इस स्केलेटन के बारे में जानते हैं। आप इस फिगर में देख सकते हैं ये हमारे बॉडी का टोटल स्केलेटन है। इस स्केलेटन का फॉर्मेशन कैसे होता है? कई सारी डिफरेंट टाइप की Bones मिलके एक पूरे स्केलेटन का फॉर्मेशन करती हैं और ये स्केलेटन क्या करता है, हमारे बॉडी को एक शेप, एक शेप देता है, एक ढांचा तैयार करता है और इसी ढांचे पे हमारा शरीर बनता है। और स्केलेटन Bones का सबसे इम्पॉर्टेंट वर्क क्या होता है हमारे बॉडी में, आप देख सकते हैं ये हमारा रिब केज है, फेफड़े की हड्डी जिसे कहते हैं, और इसके अंदर क्या होता है, फेफड़ा मौजूद होता है, लंग्स, लंग्स जानते हैं, यहाँ पे हार्ट भी होता है। तो ये जो इंटरनल डेलिकेट ऑर्गन्स हैं यानी कि अंदर के बहुत ही नाजुक अंग, फेफड़ा या लीवर कह लीजिए, किडनी कह लीजिए, हार्ट कह लीजिए, ये सब जितने भी, स्पेशली हार्ट भी है, ये सब जितने भी आपके डेलिकेट ऑर्गन हैं इनको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं रिब केज के अंदर आपका फेफड़ा मौजूद होता है, लंग्स मौजूद होते हैं। अब जब अगर हम इस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो पहले हमारा जो रिबकेज है उसको अफोर्ड करेगा, उसके बाद ही वो वहाँ तक पहुँचेगा। तो जो छोटे मोटे घाव होते हैं या बड़े घाव भी होते हैं, उनको क्या है मतलब इंटरनल डेलिकेट ऑर्गन्स तक पहुँचने से रोकता है। तो ये भी हमारे Bones का बहुत बड़ा फीचर होता है। और एक चीज़ और बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हमारे जो बड़े Bones होती हैं, जो इम्पोर्टेंट Bones होती हैं, बड़ी Bones होती हैं, जैसे कि आपके लिम्स Bones हुए या फिर ये थाई के जो फीमर Bones हैं, इनके बारे में, तो इनके अंदर एक फ्लूइड होता है और वो फ्लूइड क्या होता है, वो बोन मैरो होता है, जो इस फिगर में आप देख सकते हैं, इस हड्डी के अंदर है और इसमें एक रेड कलर का फ्लूइड मौजूद है, जिसपे इस, इसके अंदर क्या होता है, इसमें आरबीसी का फॉर्मेशन होता है, यानी रेड ब्लड कार्पसल्स का फॉर्मेशन होता है। रेड ब्लड सेल्स जानते हैं आप लोग, जो हमारे ब्लड में होती हैं। और ये जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, इनका जो जीवन काल होता है वो कितने दिन का होता है, वो 20 से 120 दिन का होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ज़रूर इसे अपने माइंड में सेट करिएगा, ठीक है। तो इसके अंदर जो जेली लाइक मटेरियल होता है उसको बोन मैरो कहते हैं और इसमें रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है और ये फैट स्टोर करने का भी वर्क करते हैं, ठीक है। The main bones that comprise the skeleton are skull, rib cage, backbone and two pair of limbs. जो हमारी मेन Bones होती हैं, जो कि जैसे कि स्केलेटन का स्कल हुआ, रिब केज हुआ, बैकबोन हुआ और and two pair of limbs, जो लिम्स की जो दो जोड़ी हड्डियाँ होती हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारे बॉडी में। चलिए हम जान लेते हैं स्कल के बारे में। स्कल क्या होता है? स्कल मैंने प्रीवियस क्लास में आपको बताया है स्कल के बारे में। हमारे अंदर के जो ब्रेन के पार्ट्स होते हैं, जो हमारा ब्रेन होता है उसको प्रोटेक्ट करता है स्कल। यहाँ इसका ये होता है और ये हमारा अंदर का ब्रेन है स्कल। स्कल के बारे में हम जान लेते हैं। Skull is the hardest part of the body that protects the brain. ये हार्डेस्ट यानी सबसे ज़्यादा टफ मजबूत हड्डी होती है जो कि ब्रेन को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। और जो हमारे स्कल की Bones होती हैं वो क्या होती हैं, फिक्स्ड होती हैं। लेकिन इसमें जो लोअर जा होता है, आप देख सकते हैं यहाँ, ये जो आपका लोअर जा है ये क्या होता है, मूवेबल होता है, ये मूव करता है। आप कभी भी इस एक्सपेरिमेंट को कर सकते हैं। आप जब अपना मुंह खोलेंगे तो आपको फील होगा ये नीचे वाला जो होता है पोर्शन, ये क्या होता है, अप डाउन होता है, मूव करता है। लेकिन जो ऊपर का होता है वो क्या होता है, फिक्स्ड होता है, वो मूव नहीं करता है। यानी कि यहाँ से, यहाँ से और ये जो पूरी यहाँ तक Bones होती हैं ये क्या होती हैं, मूव नहीं करते हैं, एक्सेप्ट ऑफ this bone. ये आपका लोअर जो है, ठीक है।
और अपर जा जो होता है इसमें टीथ कंटेन होते हैं, यानी कि इसमें टीथ होते हैं और वो क्या कटिंग और चिविंग का वर्क करते हैं, यानी फूड को कटिंग और चिविंग में हेल्प करते हैं। अब देख लीजिए रिब केज के बारे में। रिब केज, ये जो आपकी पतली पतली हड्डियाँ निकली हैं इसको रिब केज कहते हैं। और ये जो इसके बीच में यानी कि इनको जोड़ने का वर्क कर रहा है वो स्टर्नम होता है। और रिब केज में टोटल ये जो आपकी हड्डियाँ होती हैं वो ट्वेल्व पेयर्स की होती हैं, यानी कि चौबीस हड्डियाँ होती हैं और कर्व होती हैं और जाके फ्रंट पे और बैक पे एक दूसरे से क्या होती हैं, मिली होती हैं। और इसके अंदर ही आपके लंग्स और हार्ट होते हैं और ये लंग्स और हार्ट को प्रोटेक्ट करती है। और जो ऑल रिब Bones होती हैं, all ribs are bones are connected to upper pair of the backbone. और जो अपर पेयर का बैक बैकबोन का जो अपर पेयर होता है उससे कनेक्टेड होती है इन फ्रंट, सामने में। Ribs are connected to the breast bone. और ये जो आपकी ये ब्रेस्ट बोन है यानी स्टर्नम, इससे कनेक्टेड होती हैं, जिसे कि स्टर्नम कहा जाता है। The lowest two pair are not connected to the breast bone and run thus called floating ribs. जो आपके नीचे के जो दो, नीचे की जो दो हड्डियाँ होती हैं वो क्या होती है, स्टर्नम से कनेक्टेड नहीं होती हैं। और आप जब सांस लेते हैं तो देखते हैं आपका डायफ्राम जो साइड होता है वो क्या होता है, अप डाउन मूव करता है, तो वो फ्लोटिंग रिब्स मतलब वर्क करते हैं। ठीक है, आज तक का हमारा वीडियो यहाँ तक, और अगले दिन हम स्टडी करेंगे बैक बोन के बारे में। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए। और आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो इस आपके लेसन में इंक्लूड है। और मेरा क्वेश्चन है कि एक एडल्ट इंसान में यानी one adult have how many bones in adult man. Okay, आपके इंसान के एक युवा इंसान के शरीर में टोटल कितनी हड्डियाँ होती हैं। और ब्रेन के पार्ट जो हम प्रीवियस प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं, ब्रेन के पार्ट्स, ब्रेन के पार्ट्स के नाम आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। Thank you.